बिस्मिल्लायर्मानियर्रहीम, on the demand of Abhishek, battle of computer application, Kolhan University जारकर, यह problem differential calculus की है, successive differentiation chapter से, find x square e to the power x cos x, all bracket में यह न, इसका उनलब यह हुआ कि अगर हम इस function को y के को माल ने, x square e to the power x cos x को, तब इसमें y माल दिया, तो यह में y n की value को find करना है, क्या होगी, यहनि इसका n बार differentiation हमको find करना होगा, तो इसके लिए हम, क्योंकि n बार दो function की multiplication को, यहनि हमें y की value दे रखी है, इसमें हम दो बार में कर देंगे, x square को एक function माल लेंगे, और e की बावर x into cos x को दूसरा function यह times अगर चाहते हैं की difference से निकालना, तो हम यहां पर apply करेंगे, labnese theorem, तो labnese theorem में हम जानते हैं, इसको u मानना चाहिए, और इसको b, क्योंकि v से इसलिह मानना है, कि x square का अगर हम दो बार differentiation करेंगे, तो constant हो जाएगा, तीस से बार 0 हो जाए, constant का differentiation, तो इसको भी मानना जाता ह है, जो एक बार, मतब कुछ differentiation करने बाद, खतम हो जाए, 0 हो जाए, eliminate हो जाए, यानि, diminish हो जाए, तो इसमें यूइलर फार्मूला जब apply करेंगे, तो फार्मूला होता है, nc0, और u को, x, v होता है, इसको थम ऐसे लिख देते हैं, और u को n time से differentiation करते हैं, जो कि यहां पर e की पाबर x और cos x है, इसका प्लस का साइन लगाएंगे, और इस टर्म को देखके, अगला term लिख देंगे, यानि, nc1 लिखेंगे, और यहां पर x square का, यानि, v मानस का differentiation करेंगे, एक बार, तो x square का differentiation 2x होता है, और इसमें एक कम कर देंगे, यहां बढ़ा देंगे, 0 बार हो र यहां बर, n बार हो रहा था, तो आप differentiation n-1 times होगा, e की पाबर x, cos x का differentiation, फिर इस टर्म को देखके, हमें अगला term लिखना है, यानि, nc1 था, तो 2 हो जाएगा, और इसका दुबारा से differentiation करेंगे, यानि, v का जो आचुका था, इसका दुबारा differentiation करेंगे, तो 2 constant into x का differentiation x के respect मे बन हो जाएगा, और यहां पर हम एक और कम कर देंगे, differentiation n-2 times, डिफरेंसिस करेंगे, e की पाबर x, cos x का, आगे term 0 हो जाएगा, इसका differentiation करेंगे, तो सारे term 0, 0 हो जाएगे, तो उन्हें लिखने की हमें जरूत नहीं है, अब यहां पर हमें थोड़ा से solve करके लिखना है, पिलस, इसी तरीके से, अगर यहां 1 लिखा है, तो उपर जो लिखा होता है, वही वैलू आ जाती है, यान और यह 2x into, n-1 time, differentiation करेंगे, e की पाबर x, cos x का, अब इसी तरीके से, यहां 2 होता है, तो इसकी वैलू होती है, n यह कम कर देंगे, n-1, अपान में, 1 into 2, यानि 2 होत है, और इसका differentiation करेंगे, n-2 times, e की पाबर x, cos x का, यह 2 से 2 तो cancel हो जाएगा, अब थोड़ा simplify करके, और लिख देते हैं, y n-igal 2, x square into, इसको भी फिलाल, हम ऐसी छोड़ देरें, क्योंकि एक फार्मुला बताएंगे, उसकी according, इसको फिर, हम सभी को लिख सकेंगे, 2 को पहले लिख दें, 2n x, और n-1 time differentiation, e की पाबर x, cos x का, और यह 2 cancel होगे, तो बच्चेगा, plus का n, n-1, और इसमें, n-2, n-2 time differentiation, e की पाबर x into cos x का, अब इसके लिए, हम इनकी वेलो को फाइंड करने के लिए, हम फार्मुला बता दे रहे हैं, आपर, कि थोड़ा सा बड़ा सा फार् इसको पहले बता देंगे, कि n बार अगर differentiation करना, e की पाबर ax, और cos bx का, तो इसका फार्मुला होता है, यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं, a square plus b square whole power n by 2, e to the power ax, cos of bx plus c, plus n times 10 inverse b upon a, अब यहाँ पर इस फार्मुला, यह तो जनरल फार्मुला है, और इसको पाटिकुलर आपने इस question के लिए बनाने के लिए देख रहे हैं, कि a की value होगर हम बन कर दें, तो यह हमारा बन जाएगा, e की power x बन जाएगा, क्योंकि इसको एक्स को आफिस हैं, यहाँ पर 1 है, तो हम यहाँ पर d, a की जगा पर 1 रख देंगे, यहाँ एक जगा पर 1 रखने पर यहाँ पर यह x यहाँ पर बचेगा, तो हमारा यह formula reduce होके, e आजाएगा, इसमें, यहाँ एक जगा पर बन रखना है, बी की जगा पर भी बन रखना है, जैसे कि हम यहाँ बता चुके हैं, और इनका square करेंगे, power is n by 2, और e की बावर, यहाँ एक जगा बन रखना तो only a की बावर x हो करें, 1 का square 1 होता है, और 1, 1, 2 हो जाएगा, तो 2 की बावर हो जाएगी, n by 2, इंटो e की बावर x, इंटो cos of x plus n times, 10 inverse 1 आ गया, 10 inverse 1 जो होता है, हम लोगे यहाँ पाइवी 4 की बराबर होता है, क्योंकि 10 पाइवी 4, 10 पाइवी 4 की बावर होता है, इसकी बावर 1 होती है, इसल है, तो वहाँ पर रख देंगे, लेकिन साथ-साथ इसके n है, तो यहाँ पर n आ चुका है, अगर n-1 होगा, तो n-1 आ जाएगा, यहाँ पर भी n-2 तो n-2 आ जाएगा, यही तीनों वैलू यहाँ पर रखना है, तो हम y-n की बावर हमारी चल लएए थी, वो हम लिख सकते ह कारमूले के यूस करते हुए, तो y-n हो जाएगा, x-square और यह वैलू तो हमने भी निकाली थी, तो इसके यहाँ पर यह रख देंगे, पुट कर देंगे, 2 की पावर n by 2 into e to the power x into cos of x plus n pi by 4, अब अगला टर्म है, जिसमें है, 2 n x है, यह और इसके बाद n की जगा पर बस n- 1 करना है, पूरे इसमें, तो वैलू हो जाएगी, यह 2 की पावर n-1 upon 2 into e to the power x cos of x plus n की जगा पर n-1 करना है, यहाँ पर अपान में, इंटू में है by way 4, फिर अगला टर्म है, लास्ट टर्म है, यहाँ पर हमें लेकना है, तो प्लस n into n-1 और इस वैलू के लिए बस हमें जाएगी, तो यह इंटू में चल ला है, 2 की पावर n-2 हो जाएगी, अपान में 2 है, और e की पावर x into cos of x plus n-2 into pi way 4, बेकिट क्लोज कर देंगे, यह इतना हमारा अंसरा चुका है, थैंक्यू वेरी मच इंडीड ओर लिस्निंग में, वाकरत दावाना, अलहम्दलिल्ल्लाह नहीं, रबिलालमीन